हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी medicine के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाले हैं जिसका हमने कुछ ही मंथ पहले काफ़ी अधिक इस्तेमाल किया है। इस medicine का नाम है Moxifloxacin Eye Drop, जो कि 5 एम एल के पैक पर उपलब्ध हो जाती है, जिसका प्रिंट रेट है चौदह रुपये तीस पैसा। लगभग चौदह से पंद्रह रुपये के बीच में ये जो दवा है आपको भारतीय Jan Aushadhi केंद्र पर ईजिली उपलब्ध हो जाती है। इस दवा का कोड है ग्यारह सौ चौदह। यूज़ भी इसके हम समझ लेते हैं तो Moxifloxacin Eye Drop एक एंटीबायोटिक दवा है जिसका उपयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शन को नष्ट करने के लिए किया जाता है, जैसे बैक्टीरियल कंजक्टिवाइटिस की समस्या में। इसमें हमारी एक या दोनों आंखें लाल या गुलाबी दिखाई देती हैं, साथ ही जलन होना, खुजली होना, आंखों से चिपचिपा पदार्थ निकलना जैसे कई समस्याएं देखने को मिलती है। बीच में आपने देखा होगा कुछ समय पहले ही ये प्रॉब्लम हर जगह फैली हुई थी, जिसे ठीक करने के लिए इस आई ड्रॉप का उपयोग किया जा रहा था। एक समय तो ऐसा भी आ गया था जब मेडिकल स्टोर्स पर इन दवाओं का स्टॉक पूरी तरह से ख़त्म हो चुका था। बाकी डॉक्टर इसे जो है आई ड्रॉप को सर्जरी होने पर भी रिकमेंड करते हैं ताकि बैक्टीरियल इन्फेक्शन के फैलने का खतरा काफ़ी कम हो सके। ये जो medicine है आंखों से जुड़ी प्रॉब्लम में काफ़ी अपना अच्छा जो है रिजल्ट दिखाती है। बाकी डॉक्टर चाहें तो अन्य आंखों से जुड़े बैक्टीरियल इन्फेक्शन को नष्ट करने के लिए इस दवा का उपयोग कर सकते हैं, पेशेंट को रिकमेंड कर सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट अगर इसके हम समझें तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे बर्निंग सेंसेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, वाटरी आइज की प्रॉब्लम होना, ब्लर्ड विज़न या स्वेलिंग की दिक्कत हो सकती है। अब ये जो साइड इफ़ेक्ट हैं हर कंडीशन में देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको इनमें से कोई साइड इफ़ेक्ट हो रहा है या इरिटेशन की प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसका उपयोग करना बंद कर सकते हैं और अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। डोज भी इसके हम समझ लेते हैं तो अडल्ट में, बड़ों में इसे आप दो बार दिन में इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉमनली इसे सुबह शाम रिकमेंड किया जाता है। इसकी एक एक जो ड्रॉप है डाली जाती है, सुबह शाम इसे उपयोग करना होता है। बाकी कब तक इसका उपयोग करना चाहिए तो लगभग सात दिनों के लिए इसे रिकमेंड किया जाता है। बाकी कंडीशन को देखते हुए सात से लगाकर चौदह दिनों के लिए भी रिकमेंड कर दिया जाता है। यह टोटली डिपेंड करता है आपके डॉक्टर और कंडीशन के ऊपर। बाकी बच्चे हैं तो उनके लिए आप अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लीजिएगा। जब आप इस पैक को एक बार ओपन कर लेते हैं तो आपको ध्यान रखना है, एक बार जब ये पैक ओपन हो गया तो उसके एक मंथ के अंदर ही अंदर इसका उपयोग कर लेना चाहिए। उसके अलावा जब एक मंथ से ज़्यादा हो जाता है तो उसके बाद इसका उपयोग जो है नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यही था आज के इस वीडियो में। कैसी लगी आपको वीडियो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
हम इसी तरह रोज़ाना आप तक बहुत ही आसान शब्दों में दवाइयों से जुड़ी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते रहते हैं। आप इसी तरह रोज़ाना जानकारी जानना चाहते हो तो आप अपने इस यूट्यूब चैनल Edupharmacy को Subscribe करके अपना प्यार और सपोर्ट देना नहीं भूलिएगा। हम जल्दी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।